नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपनी YouTube channel government job preparation पर। दोस्तों, यह है प्रैक्टिस सेट नंबर थ्री। तो अगर आप वीडियो एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये हिंदी का प्रैक्टिस सेट नंबर थ्री है और इसमें आप लोग मुझे जरूर बताइएगा कि आप लोग यहाँ पर कितने क्वेश्चन सही कर पा रहे हैं। इसके पहले practice set number one and practice set number two मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पर अपलोड कर दिए हैं, अगर आप उनको देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमारा जो पहला यहाँ पर क्वेश्चन निकल कर आ रहा है वह है, सभी राज्य सरकारों को भेजा जाने वाला सरकारी पत्र कहलाता है। तो जैसा कि हम सभी लोगों को पता है कि पत्र लेखन हमारे सिलेबस का पार्ट है, तो इस वजह से यहाँ पर पत्र लेखन के भी कुछ क्वेश्चंस इसमें रहते हैं। तो क्वेश्चन हमारा, जैसा कि मैंने बताया कि सभी राज्य सरकारों को भेजा जाने वाला सरकारी पत्र क्या कहलाता है। तो सभी राज्य सरकारों को भेजा जाने वाला सरकारी पत्र ये क्या कहलाता है? तो यहाँ पर जो इसका सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा परिपत्र। परिपत्र यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शासकीय पत्र के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? तो यहाँ पर कथन दिए गए हैं, पत्र संख्या के ऊपर तिथि लिखी जाती है, संबोधन महोदय बाईं ओर लिखा जाता है। नेक्स्ट है ऑप्शन, पत्र के सबसे ऊपर पत्र संख्या लिखते हैं, पत्र के बाईं ओर सेवा में लिखा जाता है। तो इसमें कौन सा गलत कथन, कौन सा कथन गलत है ये आपको बताना है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पत्र संख्या के ऊपर तिथि लिखी जाती है। ये आपका यहाँ पर गलत है, बाकी सारे सही आंसर हो जाते हैं, सही ऑप्शंस हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माता पिता द्वारा पुत्र को लिखा लिखे गए पत्र में माता पिता द्वारा क्या अभिवादन किया जाना चाहिए? तो दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन है कि माता पिता के द्वारा जो पत्र पुत्र को लिखा जाता है उसमें माता पिता के द्वारा क्या अभिवादन किया जाना चाहिए? तो इसका जो सही आंसर निकल कर आता है वो आपका हो जाता है शुभाशीर्वाद, शुभाशीर्वाद। ठीक है, इसका हो जाएगा शुभाशीर्वाद, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर जो फोर हमारा यहाँ पर निकल कर आ रहा है, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। तो क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित में से कौन सा मूल दीर्घ स्वर है? तो दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है कि इनमें से कौन सा मूल दीर्घ स्वर है। तो दोस्तों यहाँ पर आ, ई और उ ये तीनों के तीनों आपके मूल दीर्घ स्वर के अंतर्गत आते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी यानी उपयुक्त सभी, ये आपका ऑप्शन यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द छांटिए। तो इनमें से आपको शुद्ध शब्द बताना है, कौन सा शब्द यहाँ पर सही लिखा गया है। तो दोस्तों यहाँ पर जो शुद्ध शब्द है वो है आपका अधीन, यानी ऑप्शन नंबर सी सही आंसर यहाँ पर हो जाता है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? तो इनमें से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द आपको बताना है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन नंबर बी यानी सांप्रदायिकता, ये शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। तो क्वेश्चन नंबर सेवन है, दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि व अयादि संधि संधि के किस मूल भेद के अंतर्गत सन्निहित हैं?
तो दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि व अयादि संधि संधि के किस मूल भेद के अंतर्गत सन्निहित हैं? तो ये आपका स्वर संधि के अंतर्गत आते हैं, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाता है। स्वर संधि के पांच यहाँ पर ये भेद हैं, दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि और अयादि संधि। नेक्स्ट आ जाता है, निम्नलिखित में से कौन सा व्यंजन संधि का उदाहरण नहीं है? तो इसमें जो है आपको बताना है कि कौन सा जो व्यंजन है, सॉरी, निम्न में से कौन सा व्यंजन संधि का उदाहरण नहीं है। इसमें आपको बताना है कि इनमें से कौन सा है जो कि व्यंजन संधि का उदाहरण नहीं होगा। ठीक है, तो आंसर इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, ये आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है। तथापि, तथा प्लस अपि होगा यहाँ पर। ठीक है, ता है या तथापि। नेक्स्ट आ जाते हैं, आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, सेना नायक में समास है। तो सेना नायक में कौन सा समास है? आपको सही आंसर देना है, तो तत्पुरुष समास हो जाएगा, सेना का नायक, सेना नायक। नेक्स्ट आ जाता है, चौराहा का सामासिक विग्रह क्या होगा? तो चौराहा का जो सामासिक विग्रह होगा वो आपका हो जाएगा चारों ओर का समाहार, सॉरी चार राहों का समाहार, ऑप्शन नंबर सी, चार राहों का समाहार। नेक्स्ट आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अनुकरण शब्द में उपसर्ग कौन सा है? तो दोस्तों अनुकरण शब्द की अगर हम बात करते हैं तो अनुकरण शब्द में जो उपसर्ग है वो है अनु, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर आपका हो जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप अप उपसर्ग दिए गए विकल्पों में से किसके साथ प्रयुक्त हो सकता है? तो अप उपसर्ग ये जो विकल्प दिए गए हैं इनमें किसके साथ प्रयुक्त किया जा सकता है? तो आंसर हो जाएगा अपमान। उपसर्ग जो कि पहले आते हैं शब्द के पहले तो वो उपसर्ग हो जाते हैं, तो यहाँ पर अपमान आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट आ जाता है, निम्नलिखित में से ई प्रत्यय से निर्मित शब्द कौन सा नहीं है? तो इनमें से कौन सा ऐसा शब्द है जो ई प्रत्यय से निर्मित नहीं है, ये आपको यहाँ पर बताना है। तो आंसर हो जाएगा नगरीय। ठीक है, तो नगरीय जो है वो ई प्रत्यय से निर्मित शब्द नहीं है। नेक्स्ट आ जाता है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? तो इनमें से कौन सा शब्द जो है वो तत्सम नहीं है? तो पानिप ये आपका तत्सम नहीं, बाकी बाकी सारे यहाँ पर धृष्ट, पृष्ठ, पंख ये सारे के सारे सही हैं। पानिक, पानिप आपका जो है वो सही शब्द नहीं है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव है? तो इनमें आपका तद्भव कौन सा है? तो देखिए अवर, मंथज, वंश ये सारे के सारे आपके तत्सम शब्द हैं। आग जो है इसका सही शब्द था अग्नि, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है? तो इनमें से कौन सा शब्द तत्सम है आपको यहाँ पर बताना है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का आंसर देना है। तो इसका हो जाएगा पाद, यानी कि ऑप्शन नंबर डी ये आपका तत्सम शब्द है यहाँ पर। नेक्स्ट आ जाता है, उत्पत्ति के आधार पर शब्द का कौन सा भेद गलत है? तो उत्पत्ति के आधार पर इसमें कौन सा भेद शब्द का गलत है? तो आंसर हो जाएगा रूढ़, ये उत्पत्ति के आधार पर भेद नहीं होगा। बाकी तत्सम, तद्भव और देशज ये उत्पत्ति के आधार पर भेद पाए जाते हैं।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द समूहवाचक संज्ञा है? तो इनमें से कौन सा शब्द है जो कि समूहवाचक संज्ञा है? तो आंसर आपका हो जाएगा कुंज, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द द्रव्यवाचक संज्ञा नहीं है? तो इनमें से कौन सा शब्द है जो कि द्रव्यवाचक संज्ञा नहीं है, ये बताना है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मंडल। बाकी सारे पीतल, लोहा, सोना, ये के सारे के साथ एलिमेंट है, द्रव्यवाचक संज्ञा है, लेकिन मंडल यहाँ पर द्रव्यवाचक संज्ञा नहीं है। नेक्स्ट है, उसने पत्र लिखा, रेखांकित शब्द का सर्वनाम भेद है। तो उसने पत्र लिखा, इस रेखांकित शब्द का जो सर्वनाम भेद है वो है पुरुषवाचक सर्वनाम, यानी ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट है, इतना दूध लाए हो, वाक्य में रेखांकित शब्द विशेषण के किस भेद के अंतर्गत आएगा? तो विशेषण के किस भेद के अंतर्गत ये आएगा? तो इसका जो सही आंसर हो जाता है वो हो जाता है परिमाणवाचक। नेक्स्ट आता है, किसी कार्य का करने या होने का बोध कराने वाले शब्द कहलाते हैं। तो किसी कार्य का करने या होने का बोध कराने वाले जो शब्द हैं वो क्या कहलाते हैं, इसका आंसर आपको बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि क्रिया कहलाते हैं। नेक्स्ट है, वह हमेशा अपने भाई के गीत गाता रहता है, वाक्य में अव्यय है, अव्यय पद है। तो वह हमेशा अपने भाई के गीत गाता रहता है, वाक्य में कौन सा अव्यय होगा? ठीक है, तो अव्यय इसमें हो जाएगा हमेशा। देखिए अव्यय ऐसे शब्द होते हैं जिन पर लिंग, वचन, कारक, इन सब चीज़ों का कोई भी असर नहीं पड़ता है। ठीक है, उनका जो जैसे कि तैसे लिखे रहते हैं, तो इस तरह से वो अव्यय कहलाते हैं। तो इसमें हमेशा आपका अव्यय हो जाएगा। नेक्स्ट है, भला मैं क्या कर सकता हूँ, वाक्य में भला शब्द है, तो आंसर इसका जो हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अव्यय है। ठीक है, नेक्स्ट है, अनुपम शब्द का पर्यायवाची शब्द इसमें से कौन सा नहीं है? तो अनुपम शब्द का पर्यायवाची शब्द इनमें से कौन सा नहीं है ये बताना है। तो आंसर हो जाएगा Anil, option number B. Next है, निम्नलिखित में से कामदेव का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? तो इसमें से आपको कामदेव का पर्यायवाची शब्द बताना है। तो कामदेव का जो पर्यायवाची शब्द होता है वो होता है मार, यानी कि ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाता है। दोस्तों जो विडोजा है ये इंद्र का पर्यायवाची है। नेक्स्ट है, अल्पज्ञ का विलोम शब्द है। तो अल्पज्ञ का जो विलोम शब्द है वह है बहुज्ञ, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, इनमें से अनुग्रह का विलोम कौन सा है? तो अनुग्रह का जो विलोम शब्द यहाँ पर बनेगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, विग्रह। नेक्स्ट आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। वेद आर्यों के ग्रंथ हैं, रिक्त स्थान के लिए उचित शब्द चुने। तो वेद आर्यों के ग्रंथ हैं, कैसे ग्रंथ हैं? तो आंसर हो जाएगा आदि ग्रंथ हैं, यानी कि आदि बहुत पुराने ग्रंथ हैं। नेक्स्ट है, मनुष्य जीवन की मनोवेगों के कारण होती है। तो मनुष्य जीवन की मनोवेगों के कारण होती है, तो क्या होती है? मनोवेगों की दुर्दशा, उन्नति, सार्थकता या गति। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, सार्थकता। तो मनुष्य जीवन की जो सार्थकता है वो मनोवेगों के कारण होती है, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आ जाते हैं, अवर्णनीय शब्द, अवर्णनीय शब्द के लिए एक वाक्य है। तो अवर्णनीय शब्द के लिए एक वाक्य क्या होगा, इसका आपको सही आंसर बताना है। तो इसका हो जाएगा जिसे वाणी व्यक्त न कर सके, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जिस स्त्री के पुत्र और पति न हो, इस वाक्य के लिए एक शब्द है। तो जिस स्त्री के लिए पुत्र और पति न हो, तो इसका आंसर हो जाएगा अवीरा। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर इसका हो जाता है। आगे है, गहरी नींद सोना मुहावरे का उचित अर्थ बताइए। तो गहरी नींद सोना मुहावरे का जो उचित अर्थ होगा वो होगा घोड़े बेचकर सोना, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, हाथ ना आना मुहावरे का सही अर्थ आपको बताना है। तो हाथ ना आना मुहावरे का जो सही अर्थ होगा वो हो जाएगा पकड़ में ना आना। नेक्स्ट है, चोटी का पसीना एड़ी तक आना लोकोक्ति का निम्नलिखित में से उपयुक्त अर्थ चुने। तो चोटी का पसीना एड़ी तक ना आना लोकोक्ति का जो उपयुक्त अर्थ होगा वो आपका यहाँ पर जो हो जाएगा वो हो जाएगा कड़ा परिश्रम करना, यानी ऑप्शन नंबर आपका डी यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से मिश्र वाक्य कौन सा नहीं है? तो इनमें से कौन सा मिश्र वाक्य नहीं है ये आपको बताना है। तो आंसर हो जाएगा वह परिश्रमी ही नहीं वरन ईमानदार भी है। तो ये आपका मिश्र वाक्य नहीं है। नेक्स्ट आते हैं, यद्यपि वह पंडित है फिर भी हठी है को संयुक्त वाक्य में परिवर्तित करने पर सही उत्तर होगा। तो इसको अगर हम संयुक्त वाक्य में परिवर्तित करें तो इसका जो सही उत्तर निकल कर आता है वह आता है वह पंडित है किंतु हठी है, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से व्याकरणिक दृष्टि से शुद्ध वाक्य कौन सा है? तो व्याकरणिक दृष्टि से इसमें शुद्ध वाक्य बताना है। आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मेरे घर के पास पान की एक दुकान है, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे, निम्नलिखित में से कर्मवाच्य वाला वाक्य चुने। तो इनमें से आपको कर्मवाच्य वाला वाक्य चुनना है। तो आंसर हो जाएगा पत्र लिखा जाता है, ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट है, को किस कारक का परसर्ग है? तो जो को है ये आपका ऑप्शन नंबर बी कर्म कारक का परिसर्ग है। नेक्स्ट है, निर्मल अंश के लिए टिफिन लाया है। तो निर्मल अंश के लिए टिफिन लाया है, इस रेखांकित शब्द के आधार पर बताइए कि यहाँ कौन सा कारक है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा करण कारक। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? तो इनमें से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? तो आंसर इसका जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ऋतु। नेक्स्ट है, शुद्धि शब्द के अंत में क्या जोड़ने पर शब्द बहुवचन बन जाएगा? तो शुद्धि सुधि शब्द के अंत में क्या जोड़ने पर शब्द जो है वो बहुवचन बन जाएगा? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये आपको यहाँ पर बताना है। तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा सुधि जन, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, सीता सो रही थी वाक्य का काल है। तो सीता सो रही थी इसमें कौन सा काल है? तो आंसर हो जाएगा अपूर्ण भूत, यानी ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से निपात का उदाहरण कौन सा है? तो देखिए निपात वो होते हैं जब हम किसी बात पर जोर देना होता है तो कुछ स्पेशल शब्दों का यूज करते हैं, तो उन्हें हम निपात बोल देते हैं। ठीक है, तो इनमें से जो निपात हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सा। नेक्स्ट आ जाता है, मैंने घर जाना था वाक्य में अशुद्ध अंश है। तो मैंने घर जाना था नहीं होगा, यहाँ पर होगा मुझे घर जाना था, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत में हिंदी को संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राजभाषा घोषित किया गया है? तो ये आपको यहाँ पर सही आंसर इसका देना है। तो इसका जो सही आंसर हो जाता है वो हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद four, four, three four three यानी तीन सौ तैंतालीस आई। ध्यान रखना है, अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस आई। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी बोली उत्तर प्रदेश की नहीं है? तो इनमें से कन्नौजी, ब्रजभाषा, खड़ी बोली, ये तीनों उत्तर प्रदेश में बोली जाती हैं, लेकिन जयपुरी जो है वो उत्तर प्रदेश की बोली नहीं है। ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर यहाँ पर हो जाता है। <clears throat> आगे बढ़ते हैं, कठिन प्रशिक्षण के बावजूद बहुत कम नेता बनते हैं, वाक्य का उचित अंग्रेजी अनुवाद क्या होगा? ठीक है, इसका उचित अंग्रेजी अनुवाद बताना है आपको। तो इसका आंसर हो जाएगा despite rigorous instruction very few leaders are produced, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट आते हैं, वाक्य का उचित हिंदी अनुवाद क्या होगा? तो इसका उचित हिंदी अनुवाद आपको यहाँ पर बताना है। वाक्य है conservation of nature water sources, sorry conservation of natural water sources. तो ऑप्शन फिफ्टी का जो सही अनुवाद है वो क्या हो जाएगा? तो कंजर्वेशन का मतलब समझते हैं संरक्षण, नेचुरल मतलब प्राकृतिक, ठीक है, तो प्राकृतिक जल के जल स्रोतों का संरक्षण, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाएगा, प्राकृतिक जल स्रोतों का संरक्षण। तो ये था दोस्तों यहाँ पर प्रैक्टिस सेट नंबर थ्री। आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि आपने यहाँ पर कितने क्वेश्चंस सही किए हैं। मिलते हैं नए प्रैक्टिस सेट के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।